Hello friends, welcome to my YouTube channel the vet vision. This is Sahil Malik, your host and the your vet. तो गाइज हमेशा की तरह आज फिर मैं आपके लिए एक इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आया हूँ। ये टॉपिक एक डॉग से रिलेटेड नहीं, ये कैट से रिलेटेड है। यानी गाइज ये जो प्रॉब्लम है जो आपने थंबनेल में देख चुके हो, जिसके ऊपर ये वीडियो है, ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा सीन होती है कि froath आने स्टार्ट हो जाती है आपके कैट के अंदर, या कोई छोटा बच्चा हो कैट का लिटिल किटन, उसके मुंह में से झाग आनी स्टार्ट हो जाती है। अब देखो गाइस, झाग किन किन टाइप की हमें देखने को मिलती है। आपको स्क्रीन पे कुछ एक फ़ोटोग्राफ्स दिख रही होगी कि ये, ये ऐसी इस टाइप की झाग जो आपके किटन के माउथ से आपको आती हुई नज़र आएगी जब वो कुछ खा ले। देखिए गाइस, अब इसका क्या रीज़न होता है। रीज़न की अगर हम बात करें गाइस, फर्स्ट ऑफ ऑल कोई भी वायरस से, फंगस से, या कोई पैरासाइट, ठीक है, या कोई बैक्टीरिया वगैरह या अदर पैथोजेनिक ऑर्गेनिज्म जो आके एंटर कर जाते हैं डॉग की बॉडी के, सॉरी कैट की बॉडी के अंदर, देन वो froath करवा देते हैं। देखिए गाइस, जब एक टॉक्सीमिया की कंडीशन आ जाती है, अब ये टॉक्सीमिया की कंडीशन क्या होती है कि अगर कोई चीज़ आपका किटन खा ले और वो आपके किटन का जो स्टमक है वो उसे डाइजेस्ट नहीं कर पा रहा, देन वो पड़ी पड़ी वहीं पे रह जाएगी और वहाँ पे टॉक्सिसिटी प्रोड्यूस हो जाएगी। जिस टॉक्सिसिटी से क्या होगा, एसिड की फॉर्मेशन हो जाएगी और एसिड की फॉर्मेशन स्टमक में होगी किटन के, देन वो क्या करेगा, एसिड बाहर आने की कोशिश करेगा। वो बाहर आने की कोशिश करेगा, देन हमें froath उसके माउथ के ऊपर सीन होगी और कुछ वो फ्लोर के ऊपर भी ऐसे गिरता जाएगा। और ये काफ़ी ज़्यादा सीरियस कंडीशन नहीं है बिल्कुल भी। आप अगर आपके साथ, आपके किटन के साथ ऐसा हो रहा है तो आप ये मत समझना कि ये कोई किसी बीमारी से जूझ रहा है। अगर गाइस दिन में वो वॉमिटिंग कर देता है या डायरिया होता है उसके टॉम कैट के मान लो, या आपकी कोई पास बिल्ली है, कैट है, या आपके पास किटन है छोटा बच्चा, अगर वो डायरिया कर रहा है, एक्सेस अमाउंट में डायरिया कर रहा है, एक्सेस अमाउंट में वॉमिटिंग कर रहा है और उसके मुंह के ऊपर झाग भी शो हो रही है, ठीक है, कुछ खाने के बाद, देन गाइज ये एक टाइम पे सीरियस सिचुएशन हो सकती है। लेकिन अगर आपका किटन इस पोजीशन में नहीं है, सीरियस कंडीशन नहीं है, नॉर्मली वो झाग दिखा रहा है अपने फेस के ऊपर, अगर उसने जब वो कुछ खाता है, खाना आप देते हो तब थोड़ी देर बाद वो झाग दिखा देता है, देन ये नॉर्मल सिचुएशन है, कोई इसमें लंबी चौड़ी कहानी नहीं है। अब गाइज हमें इसका ट्रीटमेंट कैसे करना चाहिए। फर्स्ट ऑफ ऑल गाइज, अगर सीरियस सिचुएशन है जिसके अंदर वॉमिटिंग, डायरिया या झाग शो हो रहे हैं, देन आप किसी एक एक्सपीरियंस वेटनेरियन के साथ कांटेक्ट कर सकते हैं। आपको क्या होगा इससे बेनिफिट, अगर आपका किटन किसी भी बीमारी से सफ़र कर रहा है, देन वेटनेरियन, एक अच्छा जो वेटनेरियन होगा, कम्प्लीटली उसके टेस्ट करवाएगा, कम्प्लीटली वैक्सीनेशन प्रोग्राम चेक करेगा एंड कंप्लीट कम्प्लीटली जो डाइट वगैरह होगी वो भी चेक करेगा। लेकिन हम घर रहते उसका ट्रीटमेंट कैसे करें, घर रहते क्या करें गाइज, अगर आपके किटन के अंदर डायरिया हो, ज़्यादा अमाउंट में हो रहा है, देन आप ओ आर एस का घोल, जो मैंने आपको डॉग के लिए भी बताया था एक वीडियो के अंदर, आप उस ओ आर एस के घोल को आप अपने किटन को दे सकते हैं दिन में दो या तीन बार, क्योंकि उससे जब डिहाइड्रेशन हो गई है डायरिया की वजह से, उसकी पूर्ति हो जाएगी, ठीक है। सेकंड आपको क्या करना है गाइस, पंपकिन आता है, पंपकिन आपको स्क्रीन पे भी दिख रहे होंगे। पंपकिन को क्या करना है आपको, जो आपको आप किटन की डाइट के अंदर दे रहे हो खाने को, उसमें मिला के उसे अच्छी तरह खिलाना है। देखिए गाइस, पंपकिन क्या करेगा, जो एसिड फॉर्मेशन हो रही है किटन के स्टमक के अंदर या इंटेस्टाइन के अंदर जो प्रॉब्लम हो रही है उसको दूर करने में हेल्प करेगा। जो एसिड की फॉर्मेशन हुई है उसको भी सुप्रेस कर देगा, जिससे झाग बननी कम हो जाएगी। तो गाइस आप ये अपने घर पे ज़रूर कर सकते हैं, अपने किटन को आप ये froth की फॉर्मेशन से आप उसे बचा सकते हैं। अदरवाइज़ गाइज अगर आप घर पे ट्रीटमेंट नहीं करना चाहते हो, अगर आपको ये लग रहा है कि ये सीरियस सिचुएशन में है, देन मैं आपको ज़रूर यही कंसल्ट करने वाला हूँ कि आप अपने एरिया के किसी भी वेटनेरियन से, जो एक एक्सपीरियंस वेटनेरियन हो, वहाँ से आप संपर्क करें, उनसे आप लिंक बनाएं और आप उनको ही अपना किटन दिखाएं। अदरवाइज़ किसी, अगर वो डिप्लोमा होल्डर नहीं है या डिग्री होल्डर नहीं है, आप उससे ट्रीटमेंट मत करवाएं। It may be risk riskily, ये काफ़ी ज़्यादा रिस्क हो सकता है आपके किटन के लिए। फिर आप कहोगे कि डॉक्टर साहब ये ऐसे हो गया, काफ़ी ज़्यादा सीरियस सिचुएशन में चला गया, देन ये कुछ कंडीशंस हो सकती है। तो गाइज़ मैंने आपको ट्रीटमेंट बता दिया कि आप घर रह के क्या करें। दोबारा मैं रिपीट कर देता हूँ, पंपकिन ले, पंपकिन को आपके डॉग की डॉग सॉरी किटन की डाइट के अंदर डाल के आप उसे खिलाएं। अच्छे से खिलाना है ताकि वो पूरा खा ले और पंपकिन उसके पेट में जाके अच्छे से अपना काम करे जो उसे करना है। और गाइस साथ के साथ अब अगर डायरिया हो रहा है, डायरिया में मैंने आपको बता दिया ओ आर एस का घोल आप दिन में तीन बार दें या दो बार दें, जब भी आपका किटन भूखा हो तब आप उसे दे सकते हैं। गाइस घबराने वाली कोई बात नहीं है, ट्रीटमेंट पॉसिबल है इसका, लेकिन अगर सीरियस सिचुएशन हो तो आप वेटनेरियन से ज़रूर कंसल्ट करें। अगर नॉर्मली झाग बन रही है आपके किटन के माउथ के ऊपर, देन आप ये पंपकिन वाला ट्रीटमेंट कर सकते हैं, आपका डॉग इससे, सॉरी किटन इससे ठीक हो जाएगा। सॉरी गाइस मेरे मुंह पे डॉग डॉग आ रहा है बिकॉज ये चैनल डॉग डॉग मैं बोलता रहता हूँ, डॉग के ऊपर काफ़ी ज़्यादा टॉपिक्स लेके आया हूँ, लेकिन अब से किटन के ऊपर भी, कैट के ऊपर भी मैं ये टॉपिक्स मेरे चैनल पे आपको दिखाने वाला हूँ। इसलिए आज मेरा किटन के ऊपर ये फर्स्ट टॉपिक है कि जो froth फॉर्मेशन हो जाती है और जिससे आप घबरा जाते हो कि हमारा किटन को ये क्या हो गया है, हम टेंशन में आ जाते हैं, देन उसका ट्रीटमेंट हम कैसे करें। और कुछ घबराने वाली बात नहीं है, आप ज़रूर किसी वेटनेरियन से जाएँ, ये ठीक हो जाएगा। तो thank you so much guys for watching my video, और मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करना। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। अगर थोड़ी सी भी इन्फॉर्मेटिव लग रही है ना आपको तो कमेंट ज़रूर करना। और अगर आपकी कैट के साथ कुछ ऐसी प्रॉब्लम हो जाए, डिसऑर्डर हो जाए, या कुछ खा नहीं रही, या अदर कोई भी डिजीज़ हो जाए, अगर आपके डॉग के साथ भी ऐसा हो रहा है, देन आप मुझे इनबॉक्स में मैसेज कर सकते हैं, आपको सडनली उसका रिप्लाई मिलेगा मेरी Instagram आईडी पे। Instagram आईडी आपको मेरी स्क्रीन पे शो हो रही होगी, आप वहाँ पे जाके मुझे फॉलो करें और आप अपने क्वेश्चंस वहाँ पे मुझे पुट करें। आपको सडनली विद इन सेकेंड में आपको उसका रिप्लाई मिलेगा। Thank you so much guys for watching my video and please do like, subscribe and comment. Bye bye and have a nice day. Tata.